सिर्टक्रिया, सो्डा देरे देरे पेना चाहिजह?" भैया, सोडा तो पीना ही नहीं पेना चाहिए सोडा पीना तो बहुत ही खराब है ओने, जहर किना शाते हैं अब सोडा बाने कारबंड़ा यॉयॉकसाइड tip गेस मिलाया हुआ पानी और आग लगाएंगे वहाँ यह आपको शान्त करेगी क्या करेंगे यह दर में आग लग गई और आग लगाएंगे यह इसको शान्त करेंगे तो और गैस की प्रॉब्लम है उनको तो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए तो फिर कैसे ठीक होगी यह गैस की प्रॉब्लम यह मैं कल और परसों बताने वाला हूं आप चिंता मत करिये यह आने वाला है एक-एक बीमादी से बात करके मैं आपको बताने वाला हूं कि गैस है तो कैसे ठीक करना चाहिए अभी तो चार सूत्र बात हुई थी उस पर कोई प्रशन हो शंका हो जरूर पूछ लीजे ताकि आप यह कल से करें जी जरूर पी सकते हैं जरूर पीजिए मैं तो आपको यह भी कहूंगा कि पूरे बारो महीने कोमट पानी पीजिए अगर आपने थोड़ी भी सहित करने की छमता है तो पूरे बारो महीने क्या जनवरी क्या परवरी क्या मार्च और क्या जूर सभी दिन कोमट पानी पीजि तो मैं आपको स्टांप पेपर पर लिखके देता हूं कि जिन्दगी में 103 रोग कभी नहीं आएंगे आप 103 माने 103 लोगों से जिन्दगी भर आप बचे रहेंगे जिन्दगी भर अगर कोबट पानी पीने का नियम डालें तो और ये बहुत अच्छा लगता है थोड़े दिन में आदर पड़ जाये तो बहुत अच्छा लगता है है सूथ होगा कोमट पानी सबको सूथ होता है बाबारे जीब को टेस्ट खराब लगिया है वो अलग बात है गोमट पानी सबसे ज़्यादा सूप होता है शरीर को मैं परसों आपको एक chemical analysis बताने वाला हूँ जब आप घंडा पानी पीते हैं उसको शरीर में पाचन होने के लिए कम से कम 4 घंटे 40 मिनट लगते हैं और गोमट पानी को शरीर में डाइजेस्ट होने के लिए करने में उसका चार जुना सब्सक्राइब दो कमट पानी अगर घंड़ी अच्छा है और जिनको बाट की तक्लीफ है उनκε लिए तो कोमट पानी आओशदी है दवाए जिनको भी बाट की तक्लीफ है वुर्गे दुपते हैं कमर दुपती है कंदा धुपता है थोड़ा भी काम करो तो सांस भलती है जिनको भी वायू का प्रकोप है शरीर में उनको तो हमेशा ही प्रोबट पानी पीना सबसे अच्छी दवा है सबसे अच्छे हो ठीक है कल की बात समाथ जी आगे चले आप कुछ पूछ रहा पीछे बाइट हो गया ना अभी परसों बात करूं मैं इसमाथ चले अगे बढ़ेंगे अभी आगे के दस सुत्र बताता है कल चार हुए आगे दस सुत्र बताता है